नमस्कार दोस्तों। खराश को ठीक करने के लिए चेरिकोफ 12 सिरप का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा चेरिकोफ 12 सिरप सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाती है। सर्दी जुखाम नजला और allergy के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंकों से पानी आना, आख नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और नाक का बंध होना आधी लक्षण सर्दी जुखाम नजला और allergy होने पर हो सकते हैं. Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में चेरिकोफ 12 सिरप की वज़ा से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में चेरिकोफ 12 सिरप की वज़ा से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, चक्कर आना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, मींद आधिक आना, कब्स होना या दस्त होना, भूक कम लगना, छाती में जलन होना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना आदी side effects चेरिकोफ 12 सिरप की वज़ा से हो सकते हैं। अब हम discuss करेंगे की चेरिकोफ 12 सिरप को कैसे लेना recommended होता है। चेरिकोफ 12 सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर दो साल से लेकर छे साल के बच्चों को डॉक्टर एक मिलिलीटर चेरिकोफ 12 सिरप को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सला देते हैं। और 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलिलीटर चेरिकोफ 12 सिरप को दिन में दो बार लेने की सला दे सकते हैं। चेरिकोफ 12 सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं। इसलिए आपको चेरिकोफ 12 सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवशकता होती है। क्योंकि चेरिकोफ 12 सिरप को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन अधिक आ सकती है। चेरिकोफ 12 सिरप के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि चेरिकोफ 12 सिरप के साथ शराब का सेवन करने की वज़े से साइड इफेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है, और नीन्द आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है. ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर, कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर, अस्थमा होने पर, हाइपर्थाइरोइडिस्म होने पर, डाइबिटीज कंट्रोल में न होने पर और पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर चेरिकोफ 12 सिरप को अगर आपको चेरिकोफ 12 सिरप को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है तो आपको डॉक्टर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए ताकि आपका डॉक्तर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा स जांच करवा सके अगर किसी व्यक्ति को चेरिकोफ 12 सिरप या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है तो ऐसे व्यक्तियों को चेरिकोफ 12 सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए प्रेगनेंट महिला और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए चेरिकोफ 12 सिरप का सेवन करना सुरक्षित वर रेकेमेंड़ नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका चेरिकोफ 12 सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।